हेलो दोस्तों, welcome back at Formula Base Trader, a journey of learnings to excel your earnings. कैसा रहा आपका आज का दिन कमेंट करके जरूर बताना। नए हो चैनल पे लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना और टेलीग्राम पे आपको जरूर ज्वाइन करना चाहिए। शायद आपकी लाइफ में वैल्यू ऐड करे और किसी भी पेड टेलीग्राम चैनल से अच्छा आपको व्यू देखने को मिले, शायद आपके काम आए। इस वीडियो को आप सिर्फ और सिर्फ नेक्स्ट वीक के व्यू के हिसाब से मत देखना। इस वीडियो में हम SUPPLY DEMAND जोन को कैसे आइडेंटिफाई करें और साथ में ही ट्रेड प्लान करने से पहले क्या-क्या क्राइटेरिया आपको देखने चाहिए डिटेल में डिस्कस करेंगे। शायद आपके आने वाले trading जर्नी में वैल्यू ऐड करे। बाजार की चाल को समझना जरूरी है। जब आप किसी भी चार्ट को रीड करना सीख जाते हो, आप रैंडम trading बंद कर देते हो। मार्केट है गाइस, कहीं भी trap करने के लिए मूव कर सकती है, बट जब आपको डायरेक्शन पता हो तो शायद आप उटपटांग trading ना करो। कल लाइव आया था स्पेशली शाम को, क्या डिस्कस किया था कि अगर बाई चांस 180 के आसपास ओपन होता है, 180 यानी कि इस सेशन के आसपास ओपन होता है, अप साइड में 245 तक एक रेजिस्टेंस है, 245 के ऊपर अगर सस्टेन होता है तो अप साइड के लिए 350 और 350 के ऊपर Bullish हो जाएगा अप साइड के लिए। एक चैनल था बाजार का, वो था 24,425 के आसपास, बाजार ने उसको भी ब्रेक करा और अप साइड के लिए 24,540 के आसपास आके क्लोज किया है। इसका मतलब क्या है कि बाजार ने अपना बिहेवियर चेंज किया है। बाजार ने कितनी बार टेस्ट किया था इसी पर्टिकुलर लेवल को, 350 को, यहां पे 1 टाइम, 2 टाइम, 3, 4 और यहां पे सपोर्ट ली। नेक्स्ट डे गैप डाउन हुआ, वहां से रिवर्सल दिया, देन फॉल होके क्लोज किया 350 के आसपास ही। मेजर सपोर्ट और रेजिस्टेंस का काम कर रहा था ये जोन, यानी कि एक SUPPLY जोन में कन्वर्ट हो चुका था ये जोन। जब भी मार्केट यहां आ रही थी तो डिप लगा रही थी। हुआ क्या, 14 अगस्त को कंसोलिडेट करा इस जोन में, देन अपसाइड में गैप अप ओपन होने के बाद में इस पर्टिकुलर एरिया को ब्रेक करा फुल ऑन एग्रेशन के साथ में, राइट। ओपन हुआ अपर लेवल पे, डिप लगाया, आपके साथ डिस्कस किया टेलीग्राम पे कि 24,245 पे बाजार सपोर्ट ले चुका है, यहां से रिवर्सल एक्सपेक्टेड है। 350 को ब्रेक करने के बाद में मार्केट ने जितना मूव यहां तक दिया था 350 तक, ऑलमोस्ट उतना ही मूव आपको अपसाइड के लिए देखने को मिला।
This is the power of learning guys, सीखना जरूरी है। ये स्कैल्पिंग, छोटा सा मूव कैप्चर करना अच्छी बात है अगर आपके अंदर कॉन्फिडेंस नहीं है, लर्निंग फेज में अच्छी बात है, बट लॉन्गर टाइम फ्रेम के लिए और एक बड़ी जर्नी में चलने के लिए आपको चार्ट को रीड करना जरूरी है। अगर आप चार्ट की चाल को समझते हो तो आप लंबे टाइम फ्रेम तक बाजार में रुक सकते हो और उटपटांग ट्रेड लेना छोड़ दोगे। अब बाजार ने जब ये ब्रेकआउट दे रखा है, अपसाइड के लिए Bullish है, सबको दिख रहा है। गैप अप होने का सिनेरियो बहुत है, हाई चांसेस हैं गैप अप हो सकता है। ये वाला गैप फिल होने के लिए बाजार रेडी है। कहां पे रेजिस्टेंस ली बाजार ने? इस पर्टिकुलर जोन में जहां से बाजार कंटिन्यू रेजिस्टेंस ले रहा था, राइट। अब बाजार के लिए क्या जरूरी है कि बाजार अगर गैप अप ओपन होता है तो अपसाइड के लिए Bullish मोमेंटम ले सकता है और 23,750 तक का लेवल आपको देखने को मिल सकता है। सेम चीज स्टूडेंट के साथ में डिस्कस किया था जब ये 24,245 के आसपास ट्रेड कर रहा था कि मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं कि आज बाजार अपसाइड के लिए Bullish होगा और आने वाले वीक में बड़े टाइम फ्रेम में आपको 24,600 के आसपास का लेवल और मे बी 24,750 इस जोन को टेस्ट करने के लिए जा सकता है। ये बिहेवियर है। अब बहुत सारे लोगों ने बीटीएसटी में पुट साइड का ट्रेड लिया होगा। गाइस बहुत रिस्की है क्योंकि प्योर मार्केट ग्लोबल सिनेरियो के ऊपर अभी रिएक्ट कर रहा है, राइट। कल आपके साथ शेयर किया था कि मोदी जी का रेड फोर्ट की स्पीच के वजह से मार्केट में एग्रेशन आ सकता है, जो देखने को भी मिला, और बाजार में रेजिस्टेंस जोन के आसपास 24,750 के आसपास आने वाले टाइम में जा सकता है बाजार मैक्सिमम। उसके ऊपर फिर 850 की बात हम बाद में करेंगे अगर बाजार सस्टेन होता है अपर लेवल पे। वीकेंड पे दो दिन की छुट्टी में बीटीएसटी ट्रेड लेना बहुत रिस्की है, हो सकता है आपका गलती से प्रॉफिट हो जाए। मेरे हिसाब से अवॉइड करना चाहिए गाइस अगर आपको लंबे टाइम के लिए बाजार में रुकना है। अब बाजार की चाल आपको क्या समझा रही है, मैं थोड़ा सा क्लीन करता हूं चार्ट को और तो शायद आपको समझ आए। ये क्लीन है चार्ट अभी, यहां पे आपको देखना चाहिए इस जोन के आसपास बाजार ने टेस्ट करा, कंसोलिडेट हुआ। अब ये 23,900 का लेवल जो बेस बना चुका है वहां से रिवर्सल दिया है। अगर आप बड़े टाइम फ्रेम में देखो बाजार को तो क्या बोल रहा है, इंडिकेट कर रहा है बाजार कि अगर मंडे को गैप डाउन होता है या फ्लैट ओपन होने के बाद में सेल जोन में जाना शुरू करता है तो आपके लिए 24,350 अब ये एक डिमांड जोन का काम करेगा। SUPPLY और डिमांड जोन प्राइस एक्शन आपको जानना जरूरी है।
आपको कोई इंडिकेटर पैसा कमा के नहीं दे सकता है जब तक आप अपनी लर्निंग के ऊपर फोकस नहीं करते हो। 24,350 अब क्या करेगा, एक डिमांड जोन का काम करेगा। जब भी बाजार आएगा यहां पे रिएक्शन देखने को मिलेगा। अप साइड में 24,750, 800 और उसके बाद में फिर जब बाजार इसके ऊपर टिकना शुरू होगा तो हम डिस्कस करेंगे फ्यूचर के लेवल्स। तो ये ओवरऑल बिहेवियर आपको जानना जरूरी है। आपको गाइस मैं क्यों बोलता हूं सीखना जरूरी है, टिप्स पे ट्रेड करोगे कुछ नहीं होने वाला। स्टूडेंट का कम्युनिटी ग्रुप है गाइस, जो सीख रहे हैं फॉर्मूलाज, आप यहां पे देख सकते हो क्लियर कट है। यहां पे अगर आप देखो कि आपको लगे कि कोई भी टिप्स वाला या मैंने कहा हो ये बाई करो या सेल करो, यहां पे सिंपल व्यू शेयर किया था जो मैं आपके साथ शेयर करता हूं। बट ट्रेड कहां बन रहे हैं? ट्रेड बनते हैं प्रीमियम के चार्ट पे। आपको देखना जरूरी है जो स्टूडेंट आपस में चार्ट शेयर करते हैं, जैसे सुशांत पॉल ने चार्ट शेयर किया था 50,100 का, तो इनको पता था कि कहां पे ट्रेड बनेगा। जो मैंने आपके साथ स्क्रीनशॉट शेयर किया था, सुवजीत को पता था कि ट्रेड कहां पे बन रहा है, कितने रुपए पे, कहां पे बाई करना है, इनको ऑप्शन में या अपना चार्ट शेयर करते हैं, डिस्कस करते हैं आपस में। This is the power of learning guys. ये इन्फी है, जब बॉटम में कहां पे था, किस जगह पे ट्रेड कर रहा था, ये चार्ट शेयर करते हैं स्टूडेंट। इस वीकेंड तक ऑफर है, आप ज्वाइन कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। कोई भी डाउट हो feel free to ask any question. अब हम देख लेते हैं banknifty के चार्ट को कि मंडे के लिए क्या सिनेरियो बन सकता है banknifty में। banknifty ने 49,850 के आसपास आज सपोर्ट ली। सेम आपके साथ में कल के एनालिसिस में शेयर किया था और सेम आपके साथ में टेलीग्राम ग्रुप पे शेयर किया था कि 49,850 के आसपास सपोर्ट है। अगर सपोर्ट लेता है तो अपसाइड के लिए रिवर्सल आ सकता है। जब मैंने मैसेज शेयर किया था वो टाइम प्लीज नोट करना। और उसके बाद में वन साइडेड मूव देखने को मिला अपसाइड में 50,400 तक का, राइट। और उसके बाद में मार्केट Bullish थी, 50,500 के लेवल के ऊपर क्लोज किया है। यानी कि अगर आप बड़े टाइम फ्रेम में देखोगे तो आपको क्या देखने को मिल रहा है, समझना जरूरी है आपको। एक चैनल बना था, इस चैनल के आसपास बाजार फंसा हुआ था। इस चैनल को अगर ब्रेक करके बाजार ट्रेड करना शुरू कर रहा है अप साइड के लिए और Bullish मोमेंटम बन सकता है। आने वाले वीक में हो सकता है बाजार आपको 51,100 के आसपास जाता हुआ दिखे। ये पॉसिबिलिटी अभी बाजार ने बना रखी है। अगर बाजार में पैनिक मोड ऑन होता है फिर से अगेन 50,100 ही एक सपोर्ट का काम करेगा और यही एक डिमांड जोन में कन्वर्ट हुआ है आज के ब्रेकआउट के बाद में, राइट। जब तक इसके ऊपर Bullish रहेगा अपसाइड का मोमेंटम बन सकता है। पहले भी शेयर किया था 51,200 और मे बी 51,500 तक की रेंज फिर से बाजार ने बना रखी है।
और nifty 24,850 के ऊपर ब्रेक करता है तो हो सकता है आपको आने वाले टाइम में 25,000 और 25,500 तक के लेवल दिखाए, वो कब? 24,850 के ऊपर सस्टेन होने के बाद में। प्लानिंग के साथ में अगर ट्रेड करोगे, बाजार की चाल के साथ रहोगे और प्राइस एक्शन को फॉलो करोगे, शायद आप कभी भी बड़ा लॉस ना करो। मिड कैप के चार्ट को भी देख लेते हैं। आपको क्लियर कट एक trend दिखा रहा है अपसाइड के लिए। क्या दिख रहा है कि बाजार एक trend को फॉलो कर रहा है आज के थ्रू आउट द सेशन में। क्या देखने को मिल रहा है? 12,750 के आसपास क्लोज कर रखा है। इस चार्ट को तो आपको याद कर लेना चाहिए जितना भी डिस्कशन हुआ था, चाहे 12,370 का लेवल हो या 430 का या फिर 500 के ऊपर Bullish मोमेंटम का आपको पता होना चाहिए कि ये मूव बन सकता है। अब बाजार की चाल आपको क्या कह रही है जिस हिसाब से इसने क्लोज कर रखा है। बाजार के लिए एक सेल जोन बना हुआ था, ये वाला पार्ट जहां पे रेजिस्टेंस ले रहा था बार बार। ये क्या जोन था? 700 के आसपास। आज बाजार इसके ऊपर ब्रेक करके सस्टेन हुआ है और क्लोज भी दे रखा है। अप साइड के लिए Bullish मोमेंटम कब तक बन सकता है? अगर आप फॉलो करते हो शुरू से, और जब लाइव सेशन में भी हमने डिस्कस करा था 12,980 के आसपास से बाजार ने सेल सिग्नल दिया था और आपके साथ में शेयर किया था कि इसका हाई लग चुका है, अब ये एक फॉल जरूर लेगा, जहां से ऑलमोस्ट 800 से 900 पॉइंट का इसने फॉल दिया था डायरेक्ट अगर आप देखोगे। अब ये इस जोन के आसपास ट्रेड कर रहा है। क्लोज कहां पे दिया है? एक स्ट्रॉन्ग जोन के आसपास। जब ये 12,760 को ब्रेक करेगा, अप साइड में ये गैप फिल होने के लिए आ सकता है 12,820 तक और मे बी 12,880 तक, जहां से बाजार ने रीटेस्ट करके नेक्स्ट डे फॉल दिया था। ये जोन बनता है आपके लिए। डाउन साइड के लिए आपके पास में सपोर्ट का काम करेगा 12,680। जब तक इसके ऊपर सस्टेन कर रहा है तब तक अपसाइड का मूव पॉसिबल है। अगर ब्रेक करता है तो फिर आपको फिर से 12,600 तक के लेवल देखने को मिल सकते हैं। इसका रीजन क्या है कि इसमें वीकनेस के ज़्यादा पॉइंट की हम बात कर रहे हैं, क्योंकि आपने देखा होगा लास्ट वीक में बहुत सारे स्टॉक्स 10 से 20% फॉल कर रहे थे। इसके बेसिस पे एक बेस है 12,580 के आसपास, यानी कि 680 को ब्रेक करता है तो इस जोन में बाजार कोशिश कर सकता है आने की। नोट करना लेवल्स को, शायद आपके काम आए। Like, share and subscribe your responsibility. Telegram पे आप जरूर ज्वाइन कर लेना और जिसको भी इनरोल होना है कोर्स में डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। Thank you so much for watching, bye bye, take care.